नमस्कार guys, welcome on your sabkabiologist channel. Guys आज हम ग्लूकोमा के बारे में डिस्कस करेंगे। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये नॉर्मल आई की स्ट्रक्चर है। जैसा कि देखिए इसमें लेंस होता है, आइरिस होता है, कॉर्निया होता है। और एंटीरियर चैम्बर में आप जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे एक्वस ह्यूमर भरा हुआ है और ये जो बीच का पोर्शन है यहाँ पे विट्रस ह्यूमर है। विट्रस चैम्बर में विट्रस ह्यूमर भरा हुआ है। ये एक तरीके के लिक्विड होते हैं, एक्वस ह्यूमर और विट्रस ह्यूमर, ये लिक्विड होते हैं एक तरीके के। एक प्रेशर होता है जिसका नाम है intraoccular pressure. उस प्रेशर को एक्वस ह्यूमर मेंटेन करके रखता है। मतलब कि जो एंटीरियर चैम्बर में एक्वस ह्यूमर लिक्विड भरा हुआ है वो इंट्राओक्यूलर प्रेशर को मेंटेन करके रखता है। अगर प्रेशर बढ़ जाता है तो ग्लूकोमा क्रिएट हो सकता है। अगर 21 एम एम एच जी से ऊपर होता है प्रेशर, ज़्यादा होता है तो ग्लूकोमा हो सकता है। हो सकता है क्या, I mean होता ही है। ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाता है और एक्वस ह्यूमर ज़्यादा हो जाता है और ड्रेनेज हो नहीं पाता है एक्वस ह्यूमर का, जिसके वजह से ब्लाइंडनेस होता है और ग्लूकोमा कॉज हो जाता है। आइए देखते हैं अगली स्लाइड जिसमें कि आई का स्ट्रक्चर ग्लूकोमा से सफ़र करता हुआ दिखाया गया है। इसमें देखिए कि build up of aqueous humour fluid, इसमें एक्वस ह्यूमर का जो फ्लूइड है वो काफ़ी ज़्यादा एक्यूमुलेट हो गया है, जो कि ड्रेन नहीं हो पा रहा है, मतलब कि बाहर नहीं निकल पा रहा है और बन बहुत ज़्यादा रहा है, जिसके वजह से इंट्राओक्यूलर प्रेशर जो होता है 21 एम एम एच जी से ऊपर चला जाता है और डैमेज ऑप्टिक नर्व जो होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं और blindness हो जाता है। वही सब कुछ इस स्लाइड में भी दिखाया गया है। ग्लूकोमा जो है दो तरीके के होते हैं, open angle glaucoma, closed angle glaucoma. Open angle glaucoma में ड्रेनेज कैनाल जो है आर क्लोज्ड, मतलब ये एक तरीके से बंद हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है, क्लोज्ड हो जाती है। फ्लूइड प्रेशर जो होता है बहुत ज़्यादा हो जाता है, जिसके वजह से ओपन एंगल ग्लूकोमा होता है। इसको क्रोनिक और वाइड एंगल ग्लूकोमा भी कहते हैं। क्लोज्ड एंगल ग्लूकोमा को acute and narrow angle glaucoma भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो होता है एंगल जो होता है आइरिस और कॉर्निया का नैरो हो जाता है और फ्लूइड प्रेशर जो होता है बढ़ जाता है, जैसा कि आप स्लाइड में देख सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ग्लूकोमा से सफ़र करने वाले पेशेंट की आईज़ कुछ इस तरीके से दिखती हैं। फिर से रिकॉल कर देता हूँ मैं, ग्लूकोमा में जो blindness हो जाती है blindness इसलिए होती है क्योंकि जो एक्वस ह्यूमर होता है वो उसकी कंसंट्रेशन बढ़ जाती है और बाहर वो नहीं निकल पाता है, ड्रेनेज आउट नहीं हो पाता है, क्योंकि ड्रेनेज जो कैनाल होती है वो ब्लॉक्ड हो जाती है, जिसके वजह से इंट्राओक्यूलर प्रेशर बढ़ जाता है और ऑप्टिक नर्व्स जो होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं। Intraocular pressure 21 mm Hg से ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से ऑप्टिक नर्व्स डैमेज हो जाती हैं। I hope ये सब आपको क्लियर हो गया होगा। अब आप कह रहे होंगे कि इसका Treatment क्या है, तो इसका Treatment आप ऐसे कर सकते हैं जैसे कि उसमें आपने पढ़ा है जैसे कि इंट्राओकुलर प्रेशर जो है बढ़ जाता है तो हम इंट्राओकुलर प्रेशर को मेंटेन कर सकते हैं। हम मेंटेन कैसे करेंगे? हम मेंटेन ऐसे करेंगे, हम उसको ड्रेनेज होने देंगे और कम से कम वो एक्वस ह्यूमर फॉर्म हो। अगर ज़्यादा, अगर ड्रेनेज होगा और एक्वस ह्यूमर जो है कम फॉर्म होगा तो इंट्राओकुलर प्रेशर जो होगा वो मेंटेन रहेगा और जिसके वजह से ग्लूकोमा है ये ट्रीट किया जा सकता है। इसके लिए कई मेडिसिन्स ले सकते हैं, अल्फ़ा एगोनिस्ट ले सकते हैं। इसमें जो मेडिसिन है वो ब्रिमोनिडीन है और बीटा ब्लॉकर्स ले सकते हैं, टेमोलोल, बीटाजोलोल। ये कुछ मेडिसिन्स थी जो कि ग्लूकोमा के Treatment में यूज़ होती हैं और I hope आपको ये पूरी वीडियो समझ में आई होगी। Thanks for watching, like, share and subscribe for more videos guys.